Hey hello and welcome to our car series. और आज हमारे सामने है the all new Nissan की magnite. छः लाख रुपए से स्टार्ट होती है प्राइस और ग्यारह लाख रुपए तक जाती है, जो कि एक्स शोरूम है। और ये वाला जो मॉडल है वो आप देख रहे हैं XV model, सबसे ज़्यादा Top Selling Model ये रहा है। और इसकी अगर प्राइस की बात करें तो 7.8 Lakh Rupees इसकी कीमत है वो रखी गई है, सात लाख इक्यासी हज़ार रुपये। इसके ऊपर जो मॉडल आता है वो आता है इससे XV premium में। तो क्या क्या चीज़ें इसमें ऑफ़र की गई हैं XV model में और इतनी प्राइस रेंज में ये गाड़ी आपके लिए कैसी बेनिफिट बेनिफिटेबल रहेगी या फिर नहीं, ये सारी चीज़ें आज हम इस गाड़ी में देखेंगे। तो सबसे पहले अगर डिज़ाइन की बात कर लें तो डिज़ाइन रियल में काफ़ी शानदार बना है इस गाड़ी का। देख सकते हैं जो फ्रंट फेशिया है उसकी डिज़ाइन देख सकते हैं, सामने की जो ग्रिल है उस पर जो डिज़ाइन बनी हुई है काफ़ी शानदार और काफ़ी प्रीमियमनेस की ये डिज़ाइन है वो लगती है। डी आर एल्स वगैरह आप देख सकते हैं। इसमें आपको फॉग लैम्प ज़रूर देखने को नहीं मिलते इस वाले मॉडल में। ऊपर हेलोजन में, सिंपल हेलोजन में हेडलैम्प्स दिए गए हैं। एलॉय व्हील्स की डिज़ाइन आप देख सकते हैं, काफ़ी शानदार डायमंड कट एलॉय व्हील्स इसमें मिल जाते हैं और डिज़ाइन के अकॉर्डिंग काफ़ी शानदार लगते हैं। जब ये गाड़ी रोड पे चलती है तो इसके जो एलॉय व्हील्स हैं वो एक अलग ही टाइप में रोड प्रेजेंस देते हैं। और ब्लैक कलर की बात की जाए तो ये गाड़ी सबसे ज़्यादा जो ब्यूटीफुल लगती है वो इसी कलर में लगती है, ब्लैक कलर में। और सबसे ज़्यादा सेल है वो इसी कलर की है, सबसे ज़्यादा डिमांड भी इसी कलर की रहती है। तो कुछ इस तरह का कलर है, काफ़ी शानदार। यहाँ पर आपको हेलोजन में हेडलैम्प्स देखने को मिलेंगे, टर्न इंडिकेटर्स और कुछ इस तरह की डिज़ाइन है। नीचे आपको डी आर एल्स देखने को मिलते हैं, काफ़ी शानदार जो फिनिश है एल शेप में बनाए हैं। यहाँ पर निसान का लोगो दिया है और जो फ्रंट ग्रिल है देख सकते हैं उसकी डिज़ाइन। आसपास क्रोम का भी फिनिश आपको देखने को मिलेगा। नीचे स्किड प्लेट दी गई है और कुछ इस तरह की है साइड लुक्स। ओ आर वी एम जो कि इलेक्ट्रॉनिकली एडजस्टेबल इसमें दिया है विद टर्न इंडिकेटर। और गाड़ी की अगर लेंथ की बात करें तो इसमें आपको मिल जाती है 3.9 मीटर की लेंथ और 1.7 मीटर विड्थ है, 1.5 मीटर की हाइट दी गई है। और व्हील बेस की अगर बात करें तो तकरीबन 2500 mm का व्हील बेस बनाया गया है और 205 mm का जो ग्राउंड क्लियरेंस है वो मिल जाता है, देख सकते हैं। सस्पेंशन की बात करें तो फ्रंट में MacPherson strut with lower transverse link suspension दिया गया है और रियर में twin tube telescopic shock absorber दिए गए हैं। कुछ इस तरह का है बैक लुक। बैक लुक से आप देख सकते हैं काफ़ी शानदार ये डिज़ाइन है वो बनाया गया है। और जो लाइट्स वगैरह हैं पीछे की उनका भी डिज़ाइन आप देख सकते हैं। और एलॉय व्हील्स की अगर बात करें तो इसमें one ninety five sixty और सोलह इंच के इसमें जो व्हील हैं वो दिए गए हैं। बीच में निसान का लोगो भी देखने को मिलेगा। काफ़ी शानदार डिज़ाइन है एलॉय व्हील्स की। व्हील आर्च क्लैडिंग दी गई है। ये पेट्रोल टैंक का जो कैप है वो आप देख सकते हैं। क्रोम फिनिश में डोर हैंडल्स दिए गए हैं कुछ इस तरह के। और शार्क फिन एंटीना और सिल्वर कलर की रूफ रेल्स भी आपको देखने को मिलेंगी जो काफ़ी एनहेंस करती हैं इसके लुकिंग को।
कुछ इस तरह की है। पीछे स्पॉइलर देखने को मिलेगा। हाई माउंटेड स्टॉप इसी पर इनबिल्ट किया गया है और कुछ इस तरह के बैक लुक्स प्रोफाइल देख सकते हैं आप। काफ़ी शानदार तरीके से डिज़ाइन किया गया है nissan magnite को और ख़ासकर ये ब्लैक कलर में कुछ अलग ही लग रही है, काफ़ी शानदार लुकिंग्स है। magnite की बैजिंग यहाँ पर दी गई है पीछे और रियर में आपको इसमें कैमरा भी दिया गया है। यहाँ पर रिवर्स पार्किंग सेंसर्स देखने को मिल जाएंगे। पीछे कैमरा भी दिया गया है और यहाँ पर रिफ्लेक्टर्स का यूज़ किया है, देख सकते हैं पीछे। और ग्राउंड क्लियरेंस की बात करें तो 205 mm का ग्राउंड क्लियरेंस है। काफ़ी शानदार ग्राउंड क्लियरेंस आपको इस गाड़ी में मिल जाता है, देख सकते हैं टेल पाइप वगैरह। और यहाँ पर आपको मिल जाती हैं एलईडी टेल लैंप्स, देख सकते हैं काफ़ी शानदार लाइट्स इसमें दी गई हैं, काफ़ी अच्छी डिज़ाइन बनाई गई है। टर्न इंडिकेटर वगैरह आप देख सकते हैं। magnite की बैजिंग यहाँ पर है कुछ इस तरह से। एक बार और देख लीजिए, डिज़ाइन काफ़ी शानदार है। और nissan का लोगो यहाँ पर दिया गया है। रियर वाइपर और डिफॉगर ग्लास भी आपको इसमें मिल जाता है। High mounted stop lamp, shark fin antenna यहाँ पर है, सिल्वर कलर की रूफ रेल्स और कुछ इस तरह का है बैक लुक्स। गाड़ी में डिज़ाइन की बिल्कुल कमी नहीं की गई और सात लाख इक्यासी हज़ार जो प्राइस रखी गई है और रियल में जस्टिफाई करती है, खासकर इसके जो फीचर्स वगैरह हैं। और ये जो मॉडल है xv, रियल में सात लाख इक्यासी हज़ार कुछ भी इसके लिए बुरे नहीं है, क्योंकि इस गाड़ी में वो सारी चीज़ें दी गई हैं जो इसकी प्राइस को बिल्कुल जस्टिफाई करती हैं। यहाँ पर magnite की बैजिंग मिल जाएगी और ये है ओ आर वी एम, देख सकते हैं कुछ इस तरह का डिज़ाइन है, electronically adjustable with turn indicator. और ये गाड़ी के अगर ट्रांसमिशंस की बात करी जाए तो ये मैनुअल गाड़ी है अपने पास। वैसे इसमें ऑटोमेटिक का भी वर्जन आता है xv premium वगैरह में, लेकिन ये हमारे पास मैनुअल में है। तो एक्सटीरियर के बाद अब हम इसके इंटीरियर्स की तरफ चलते हैं। उससे पहले आपको मैं की दिखा देता हूँ। कुछ इस तरह की आपको की मिलेगी, रिमोट की मिलती है दो, जिस पर nissan का लोगो भी बना हुआ है ऊपर, देख सकते हैं। कुछ इस तरह की दो कीज़ मिलती हैं। तो अब चलते हैं इंटीरियर्स की तरफ। तो यहाँ पर आपको रिक्वेस्ट सेंसर भी देखने को मिल जाएगा, देख सकते हैं, और साइड में लॉक भी दिया गया है। तो कुछ इस तरह के काफ़ी शानदार और प्रीमियम इंटीरियर्स इसमें बनाए गए हैं। बेज एंड ब्लैक का जो कॉम्बिनेशन है वो देख सकते हैं कितने शानदार इसमें जो डैशबोर्ड वगैरह वो डिज़ाइन किया गया है। एसी की जो वेंट्स हैं वो भी काफ़ी यूनिक टाइप में डिज़ाइन किए गए हैं, देख सकते हैं। और यहाँ पर जो सीट्स हैं उस पर आपको एडजस्टेबल हेडरेस्ट ज़रूर मिल जाएंगे देखने को, और फैब्रिक अपॉल्स्ट्री के साथ सीट्स बनाई गई हैं। और सीट्स का जो कंफर्ट है रियल में काफ़ी शानदार कंफर्ट बनाया है और काफ़ी चौड़ी सीट्स इसमें दी गई हैं।
कुछ इस तरह का फ्रंट डोर, जो ड्राइवर साइड डोर है, इसमें आपको फैब्रिक का अपॉल्स्ट्री मिल जाएगी। डोर पर भी इसमें फैब्रिक का जो मटेरियल है वो यूज़ किया गया है। Inside door handle satin silver finish में। यहाँ पर ओ आर वी एम के कंट्रोल्स दिए गए हैं और विंडो कंट्रोल्स यहाँ पर हैं, देख सकते हैं। हैंडल है, सेटिन सिल्वर फिनिश यहाँ पर भी दी गई है और यहाँ पर फैब्रिक का यूज़ किया गया है, सॉफ्ट मटेरियल। और ऊपर की साइड लॉक है, उसका ये नॉब दिया गया है, देख सकते हैं। बॉटल होल्डर, थोड़ी सी स्पेस यहाँ पर है। और ये स्पीकर ग्रिल, टोटल फोर स्पीकर का म्यूज़िक सेटअप आपको इसमें मिलेगा। स्टीयरिंग व्हील की डिज़ाइन वगैरह आप देख सकते हैं। माउंटेड ऑडियो कंट्रोल्स दिए गए हैं। फ्रंट एसी वेंट्स की डिज़ाइन, आसपास सेटिन सिल्वर फिनिश दी गई है। और यहाँ पर आपको हेडलाइट लेवलिंग कंट्रोल्स वगैरह का सेटअप देखने को मिलेगा। नीचे तीन पेडल्स दिए गए हैं क्योंकि ये गाड़ी मैनुअल में देख रहे हैं हम। तो इग्निशन ऑन करके देखते हैं, फिर उसके बाद इंजन देखेंगे। तो अब चलते हैं इंजन की तरफ और बोनट ओपन करके देखते हैं। तो इसमें आपको मिल जाता है three cylinder B four D one point zero litre naturally aspirated petrol engine, जो प्रोड्यूस करता है सेवेंटी वन बी एच पी की पावर और नाइन्टी सिक्स एन एम का टॉर्क। कुछ इस तरह का इंजन है। ऊपर आइसोलेशन का भी यूज़ किया गया है, जिससे इंजन की जो नॉइज़ है वो बाहर कम से कम आए, इसलिए ये यूज़ किया जाता है। और कुछ इस तरह का इंजन दिखता है, काफ़ी भरा हुआ ऐसा इंजन है, देख सकते हैं, एकदम खाली खाली सा नहीं लगेगा आपको। तो ये हो गया इंजन। अब चलते हैं वापस इंटीरियर्स की तरफ। तो गाड़ी के अंदर बैठ के देखते हैं अब। और इसका जो इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर है उसकी डिज़ाइन आप देख सकते हैं, ग्राफिक्स वगैरह काफ़ी अच्छे, जब आप इग्निशन ऑन वगैरह करेंगे तो रियल में काफ़ी अच्छे ग्राफिक्स आते हैं। अभी हम इग्निशन ऑन करके देखेंगे तो कुछ इस तरह का आपको यहाँ पे माउंटेड ऑडियो कंट्रोल्स मिल जाते हैं, कॉलिंग कंट्रोल्स, मोड्स वगैरह दिए गए हैं और निसान का लोगो यहाँ पर दिया गया है, डुअल हॉर्न है और यहाँ पर हैं एम आई डी वगैरह के कंट्रोल्स। कुछ इस तरह का स्टीयरिंग का डिज़ाइन है और ये है ग्राफिक्स, काफ़ी शानदार तरीके से इसमें डिज़ाइन किया गया है ग्राफिक्स को। इंटीरियर्स की लुकिंग आप देख सकते हैं, काफ़ी शानदार फिट और फिनिश भी काफ़ी शानदार है और सीट्स का जो कंफर्ट है वो भी बहुत शानदार बनाया गया है, काफ़ी कंफर्टेबल। और देख सकते हैं कुशनिंग वगैरह काफ़ी अच्छी है। यहाँ पर चौड़ाई वगैरह देख सकते हैं सीट की, थाई वगैरह सपोर्ट काफ़ी अच्छा है। और इसका जो ग्लव बॉक्स है वो रियल में काफ़ी ज़्यादा स्टोरेज के साथ आता है, देख सकते हैं काफ़ी ज़्यादा स्टोरेज है इसमें। डॉक्यूमेंट्स होल्डर वगैरह सब इसी में दिया हुआ है, देख सकते हैं काफ़ी अच्छा ये ग्लव बॉक्स है वो बनाया है।
यहाँ पर टिकट होल्डर वगैरह सारी चीज़ें दी गई हैं इसमें, लाइट वगैरह। और एसी वेंट्स की डिज़ाइन आप देख सकते हैं, काफ़ी शानदार फिट और फिनिश। और यहाँ पर दिया गया है एट इंचेस इंफोटेनमेंट सिस्टम जो सपोर्ट करता है Android Auto, Apple CarPlay, Bluetooth, aux और रेडियो वगैरह, ये सारी चीज़ें सपोर्ट करता है। टोटल फोर स्पीकर का सेटअप है वो इसमें दिया गया है। दो ट्विटर्स भी इसमें अवेलेबल कराए गए हैं। और फास्ट चार्जर इसमें जो मिल जाता है, फास्ट चार्जर का भी सपोर्ट है। इको स्कोरिंग और इको कोचिंग, ये सारी चीज़ें इसमें इनबिल्ट हैं। यहाँ पर आप इंफॉर्मेशन देख सकते हैं गाड़ी की और कनेक्टेड डिवाइस की। ये कैमरा का व्यू आप देख सकते हैं, रियर कैमरे का व्यू। यहाँ से ब्राइटनेस भी बढ़ा सकते हैं कैमरे की और डिस्प्ले की, सॉरी। इसमें आपको व्हाट्सएप नोटिफिकेशंस भी आएंगे और वाईफाई और आईपॉड कनेक्ट कर पाएंगे। यहाँ पर थोड़े से बटन्स दिए गए हैं फिजिकल, देख सकते हैं। और नीचे की साइड आपको ऑटोमेटिक टेम्परेचर कंट्रोल एसी मिल जाएगा, क्लाइमेट कंट्रोल। बीच में एमआईडी दी गई है सभी नॉब्स पर, देख सकते हैं, ऑटोमेटिक। और जो स्विच हैं वो काफ़ी अच्छे यूनिक स्टाइल में बनाए गए हैं। यहाँ से फ़ैन की स्पीड को कंट्रोल किया जाएगा और ये है डायरेक्शन कंट्रोल्स और यहाँ से टेम्परेचर कंट्रोल होगा। थोड़ी सी स्पेस यहाँ पर मिल जाती है। पावर स्टार्ट स्टॉप स्विच और नीचे यूएसबी का पोर्ट है और एक ट्वेल्व वोल्ट का पोर्ट दिया है। और यहाँ पर भी थोड़ी सी स्पेस दी गई है, देख सकते हैं। और ये है five speed manual gear knob, leather wrapped, twin cup and holders आपको इसमें मिल जाते हैं। यहाँ पर काफ़ी अच्छी स्टोरेज है और थोड़ी सी स्पेस यहाँ पर भी है। प्रैक्टिकली ये गाड़ी बनाई गई है रियल में काफ़ी। यहाँ पर I R V M देखने को मिलेगा जो कि मैनुअली एडजस्टेबल है। लाइट दी गई है, दो एलईडी लाइट्स मिल जाती हैं आपको। वैनिटी मिरर्स में दिए गए हैं और इस साइड आपको वैनिटी मिरर नहीं मिलता, सिंपल बनाया है इसे। तो ये हो गई फर्स्ट फ्रंट इंटीरियर्स गाड़ी के। तो इसके बाद अब हम चलते हैं इसके रियर सीट्स पर और रियर का इंटीरियर देखेंगे किस तरह का इसमें रियर इंटीरियर्स बनाए हैं। तो चलिए अब रियर की तरफ। तो कुछ इस तरह के आपको रियर में स्पेस मिलती है, कुछ इस तरह का इंटीरियर्स है। स्पेस वगैरह, लेग रूम वगैरह आप देख सकते हैं, काफ़ी शानदार लेग रूम। और पीछे आपको एडजस्टेबल हेडरेस्ट भी देखने को मिल जाएंगे। पीछे की सीट्स हैं, देख सकते हैं आप। और कंफर्ट भी काफ़ी अच्छा है सीट्स का। कुछ इस तरह का आपको स्पेस मिल रहा है। और रियर गेट आप देख सकते हैं कुछ इस तरह का। इस पर भी सॉफ्ट टच मटेरियल का यूज़ किया गया है फैब्रिक अपॉल्स्ट्री में।
Satin silver finish inside door handle यहाँ पर दिया है और कुछ इस तरह का आपको फैब्रिक में काफ़ी शानदार मटेरियल यूज़ किया है। विंडो कंट्रोल्स और हैंडल यहाँ पर सेटिन सिल्वर फिनिश दी गई है। बॉटल होल्डर, थोड़ी सी स्पेस, स्पीकर ग्रिल और ये इंटीरियर्स रियल में काफ़ी शानदार, रियर में आपको काफ़ी अच्छी जो स्पेस है वो देखने को मिलेगी। स्पेस के मामले में रियल में ये गाड़ी काफ़ी ज़्यादा आगे जाने वाली है और अपनी एक बेस्ट सेलिंग ये गाड़ी बनने वाली है और अभी भी है। magnite को काफ़ी लोग स्पेस के चक्कर में बहुत से लोग लेते हैं इसको, देख सकते हैं काफ़ी शानदार स्पेस मिल जाती है रियर सीट पर। और पीछे इसमें हम्प भी नहीं है, आप इजीली तीन लोग इसमें बैठ सकते हैं। तो कुछ इस तरह का आपको डैशबोर्ड देखने को मिलेगा रियर सीट से, देख सकते हैं इसकी डिज़ाइन, ओवरऑल लुक्स। और यहाँ पर ज़रूर आपको एक एसी वेंट ज़रूर देखने को नहीं मिलते और हम्प वगैरह देख सकते हैं आप, कुछ ज़्यादा हम्प नहीं है। लेग रूम की बात करें तो वो भी काफ़ी अच्छा दिया है, देख सकते हैं। और यहाँ पर आर्मरेस्ट मिल जाता है, थोड़ी सी स्पेस यहाँ पर है, दो कप होल्डर्स हैं और फैब्रिक का यूज़ इस पर भी किया गया है। कुशनिंग काफ़ी अच्छी है इस पर। तो कुछ इस तरह के आपको रियर इंटीरियर्स मिल जाते हैं। छोटी सी विंडो यहाँ पर दी गई है ज़्यादा लाइट के लिए और grab handle with coat hanger, यहाँ पर भी एक लाइट दी गई है रियर के लिए और यहाँ पर भी एक कोट हैंगर दिया गया है, देख सकते हैं। तो गाड़ी की रियर इंटीरियर्स देखने के बाद अब हम चलते हैं इसके बूट की तरफ। बूट में कितनी स्पेस है और क्या फीचर्स इसमें दिए हैं बूट में, चलिए देखते हैं। तो इसमें आपको मिल जाती है 336 लीटर की बूट स्पेस, 336 लीटर्स देख सकते हैं। और सीट्स को अगर आप फोल्ड कर देंगे रियर की तो और भी ज़्यादा स्पेस बन जाएगा। कुछ इस तरह की लुकिंग आती है जब बूट ओपन होता है। लाइट भी इसमें दी गई है, देख सकते हैं यहाँ पे लाइट दी गई है इधर। और यहाँ पर हुक्स हैं, टूल किट्स वगैरह यहाँ पर रखे हैं, रिफ्लेक्टर्स वगैरह। और यहाँ पर भी एक हुक दिया गया है, पार्सल ट्रे यहाँ पर दी गई है। और इसके नीचे है स्पेयर व्हील। स्पेयर व्हील आप देख सकते हैं स्टील रिम के साथ है, कुछ इस तरह का। यहाँ पर थोड़ी सी स्पेस है और यहाँ पर भी थोड़ी स्पेस दी गई है, वेंट्स दिए गए हैं थोड़े से। और कुछ इस तरह का था बूट स्पेस। अब हम बात करते हैं इसके सेफ्टी फीचर्स के बारे में। तो सेफ्टी में आपको anti lock braking system, central locking, power door locks, child safety lock, anti thief alarm, total दो एयरबैग्स मिलेंगे driver and passenger side. Passenger side rear view mirror, seat belt warning, door ajar warning, side impact beam, front impact beam, traction control, adjustable seats, tyre pressure monitor, engine immobiliser, crash sensor, central mounted fuel tank, Engine check warning, EBD और भी कई सारे सेफ्टी फीचर्स आपको इस गाड़ी में प्रोवाइड किए गए हैं। Three point seat belts with pretension and load limiter, driver side जो सीट्स बेल्ट्स हैं वो लगाए गए हैं। रियर कैमरा इस गाड़ी में प्रोवाइड किया गया है। सेवन इंचेस का जो एडवांस इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर आपको मैंने दिखाया था काफ़ी शानदार ग्राफिक्स के साथ, वो भी इस गाड़ी की जो कॉस्ट है वो जस्टिफाई रियल में करता है। ऐसा इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर और ऐसी इंटीरियर्स डिज़ाइनिंग आपको शायद ही इस प्राइस रेंज में किसी और गाड़ी में देखने को मिलेंगे। तो इन्हीं खूबियों की वजह से nissan magnite का XV model सबसे ज़्यादा वैल्यू फॉर मनी मॉडल माना जाता है और ये वैल्यू फॉर मनी मॉडल बन भी गया है। सबसे ज़्यादा सेल इसी मॉडल की होती है। तो ओवरऑल गाड़ी आपको कैसी लगी nissan magnite और मॉडल आपको कैसा लगा हमें कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। And please like and subscribe our channel car series. Thank you.